Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number four. What will be the units digit of the squares of the following numbers? तो इन सभी नंबर्स के स्क्वायर्स में यूनिट्स प्लेस का डिजिट क्या होगा, हमें ये बताना है। एक बात बस ध्यान रखिए, इसको सिंपल तरीके से सॉल्व करने का तरीका यही है बस कि इनका स्क्वायर्स में डायरेक्ट जो यूनिट्स प्लेस आता है केवल उसी को बता दीजिए, है कि नहीं। तो मतलब कि हम लिख लेंगे इसको the units place the units place digit in the square of in the square of first, ठीक है, मतलब कि बावन इज, ध्यान दीजिएगा। अब इसके बाद जो है हमें क्या करना है, हमें बताना है ना कि इसके स्क्वायर में, इसके स्क्वायर करने पर यूनिट्स प्लेस जो आएगा नंबर, उसके यूनिट्स प्लेस पर क्या नंबर आएगी। तो आपको बस ध्यान ये रखना है कि जो टू है इसी का स्क्वायर जो भी होगा, मतलब यूनिट्स प्लेस का जो स्क्वायर होगा वही नंबर आएगी। केवल मतलब कि फर्स्ट डिजिट को ही आपको स्क्वायर करना है। मीन्स यहाँ पर टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, is four. तो हमारा आंसर हो गया पहले का फोर हो गया। ओके, फिर नेक्स्ट में क्या करेंगे, ये ये पूरा तो पूरा यही रहेगा यहाँ तक। अब सेकंड का यहाँ लिख देते हैं of this much nine seventy seven, मतलब इसका स्क्वायर करेंगे तो यूनिट्स प्लेस पर जो आएगा वो होगा is seven का स्क्वायर करिए और देखिए कि कौन सा नंबर आ रहा है। तो सेवन सेवन क्या होगा, फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन में ये क्या आ रहा है, नाइन आ रहा है, तो is nine. That simple. केवल हमें यही तो बताना है कि यूनिट्स प्लेस पर क्या आएगा स्क्वायर करने पे, लेकिन स्क्वायर करना नहीं है, ठीक है, तो स्क्वायर नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पे। अब यहाँ देखिए इसका करेंगे means four five eight three, यहाँ पर इज क्या हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन आएगा, नाइन हो गया इसका भी। देखिए सेवन और थ्री रहता है तो नाइन आता है, ठीक है। अब करते हैं फोर्थ, फोर्थ हमारा है seven eight three six seven, seven है यहाँ पर, सेवन का करेंगे तो क्या आएगा is nine, क्योंकि सेवन सेवन फोर्टी नाइन होता है, नाइन का फोर्टी नाइन का जो यूनिट प्लेस का डिजिट है केवल वही लेंगे, नाइन हो गया। अब यहाँ पर देखिए fifty two five two six nine eight, इसका यदि स्क्वायर करेंगे तो जो यहाँ पर यूनिट्स डिजिट का जो नंबर है इसका स्क्वायर करने पर जो आएगा, मतलब कि एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का आप क्या लेंगे, केवल यूनिट्स यूनिट्स प्लेस का डिजिट लेंगे, मीन्स फोर is four.
सिक्स वन यहाँ पर है nine nine eight eight zero. अब यहाँ पर जीरो आ गया, तो जीरो जब भी आता है तो उसका स्क्वायर करने पे जो यूनिट्स प्लेस का डिजिट आता है वो जीरो ही आता है। मीन्स इसका स्क्वायर करेंगे तो जीरो का क्या आएगा, जीरो ही आएगा। Seven one two seven nine six, अब यहाँ सिक्स आ गया। जब सिक्स आएगा तो सिक्स सिक्स कितना होता है, थर्टी सिक्स होता है। केवल आप जो है यूनिट्स प्लेस के डिजिट को स्क्वायर करिए और जो नंबर आता है यूनिट्स प्लेस पर वही आपका हो जाएगा आंसर। ओके, अब नेक्स्ट करते हैं एट्थ वन, और ये आपका है फाइव टाइम्स फाइव। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो आपका जो है फाइव है लास्ट में, तो फाइव का स्क्वायर करके देख लीजिए क्या आ रहा है। फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव आता है, ट्वेंटी फाइव का फाइव जो है यूनिट्स प्लेस का वही आएगा, बिल्कुल फाइव आएगा। लास्ट वन लास्ट वन यहाँ पर हमें इसे कैसे लिखना चाहिए था। Okay, five three nine two four, four है आपके पास एंड में, तो फोर का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा, सॉरी सिक्सटीन आएगा, वेरी सॉरी। सिक्स जो आ रहा है ना, तो सिक्स आ रहा है तो बस हो गया, क्या सिक्स हो गया। मतलब कि इसके स्क्वायर करने पे जो यूनिट्स प्लेस पर डिजिट आएगा वो आएगा सिक्स। मैंने सबके सबके स्क्वायर्स का यूनिट्स प्लेस लिखा है यहाँ पर, ठीक है। यही पूछा भी था कि what will be the units digit of the squares of the following numbers, हमने लिख दिया, and that will be your answers. Thank you so much for watching, bye.